दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक Shiba Inu investor है, आपने Shiba Inu coin को परचेस किया हुआ है इस इंतज़ार में कि ये कॉइन आपको प्रॉफिट निकाल कर देने वाला है, तो क्या यहाँ पर सच्चाई होने वाली है? क्या ये कॉइन बिना BURNING के आपको प्रॉफिट निकाल कर दे सकता है? और BURNING का जो इम्पैक्ट है, BURNING की जो सच्चाई है, वो हम आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। मतलब अगर आपने पास्ट में भी इसे बाय किया हुआ है या फिर प्रेजेंट में आपने इसे बाय किया हुआ है, लॉन्ग टर्म बेसिस पर आप इसको होल्ड करने वाले हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को ऑलमोस्ट 2 से 3 मिनट आप ज़रूर देखें ताकि आपको BURNING का जो यहाँ पर इम्पैक्ट होता है उसकी जो क्लैरिटी है वो यहाँ पर समझ में आ जाए। अभी के समय में जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी सबसे बड़ी जो डिमांड है वो यहाँ पर इसकी टीम को लेकर यही है कि इसकी जो BURNING है वो यहाँ पर होनी चाहिए। BURNING ही इसके प्राइस पर जो इम्पैक्ट है वो डाल सकती है, ऐसा यहाँ पर जो ओपिनियन है वो होल्डर्स के बीच में आपको देखने को मिलेगा। मतलब हर कोई यहाँ पर BURNING की बात कर रहा है, लेकिन सिर्फ BURNING ही क्या इसके प्राइस पर इम्पैक्ट डाल सकती है उसके बारे में यहाँ पर हम आपको जो क्लैरिटी है वो यहाँ पर दे देते हैं। अगर हम यहाँ पर करेंट प्राइस की बात करें तो करेंट प्राइस आप देख सकते हैं INR में शिबा ट्रेड कर रहा है 0.00062 के लेवल पर, और ऑल टाइम हाई परसेंटेज आप देख सकते हैं जो लोअर प्राइस है, लोवेस्ट प्राइस है, उससे लगभग ये 5,65,775% अभी ऊपर चल रहा है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि ये पास्ट की परफॉर्मेंस थी, प्रेजेंट की बात नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम ऑल टाइम का चार्ट देखें तो आप यहाँ पर ऑल टाइम का इसका जो चार्ट है वो देख सकते हैं। काफ़ी लोगों को पता होगा जिन्होंने पास्ट में से बाय किया था कि अक्टूबर के मंथ में इसने अपना जो ऑल टाइम हाई है कहीं ना कहीं वो हिट किया था, उसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर मई के मंथ की, जहाँ पर एक काफ़ी बड़ी एक्टिविटी BURNING को लेकर इनकी टीम के द्वारा, मतलब यहाँ पर इसके इकोसिस्टम में देखने को मिली थी। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर विटालिक ब्यूटेरिन की। अगर हम विटालिक ब्यूटेरिन की बात करें उससे पहले मार्च के मंथ में इसका जो प्राइस है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं 0.00000073 के लेवल पर ये ट्रेड कर रहा था, मतलब 6 जीरो यहाँ पर इसके प्राइस में देखने को मिल रहे थे। उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ वो आप देख सकते हैं, एक बड़ा पंप इसके प्राइस में देखने को मिला और इसका जो प्राइस है वो यहाँ पर पहुँच गया 0.00 जो लेवल है वो कहीं ना कहीं हम यहाँ पर देखेंगे कौन से लेवल तक पहुँच गया था। अगर हम बात करें यहाँ पर डेट की तो ये डेट आप देख सकते हैं 11th of May था। और उसके बाद अगर आप देखें इसके प्राइस में एक बड़ा पंप देखने को मिला और इसने यहाँ पर नया ऑल टाइम हाई क्रिएट किया था। हम यहाँ पर अक्टूबर से पहले की बात कर रहे हैं, 11 मई आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं। इस डेट को आप बिल्कुल ध्यान में रखिए क्योंकि यहाँ से आपको क्लियर होगा कि क्या BURNING के कारण ही इसका प्राइस बढ़ने वाला है आने वाले टाइम में भी, और पास्ट में भी सिर्फ BURNING के कारण ही क्या इसका प्राइस बढ़ा था। 11 मई को इसका जो प्राइस है उसने नया ऑल टाइम हाई क्रिएट किया, 0.0025 के लेवल पर ये चले गया। मतलब यहाँ पर 6 जीरो के साथ ये बना हुआ था। उसके बाद इतनी बड़ी रैली देखने को मिली जहां से इसका जो प्राइस है वो 0.0025 के लेवल पर चले गया। और उसके बाद अगर आप देखें यहाँ पर फिर से प्राइस जो है उसमें डाउनफॉल देखने को मिला।
अगर हम बात करें BURNING की, BURNING कब हुई इसको लेकर भी काफ़ी सारे लोगों के मन में सवाल है, तो उसको भी हम क्लियर कर देते हैं कि BURNING यहाँ पर कब हुई थी। तो जो BURNING है, अगर हम इतिहास में देखें, हिस्ट्री में देखें, तो विटालिक ब्यूटेरिन ने जो यहाँ पर अमाउंट बर्न किया था ऑलमोस्ट $7 बिलियन का अमाउंट था, जो एक काफ़ी बड़ा ट्रांजेक्शन था जो इनके द्वारा यहाँ पर किया गया था। मतलब इनके पास जो 90% सप्लाई था उसको उन्होंने बर्न कर दिया था। जो अभी के समय में अगर हम देखें शिबा का ऑलमोस्ट यहाँ पर 50% का सप्लाई इसके पास था जो इसने यहाँ पर बर्न किया, और 10% जो इसके पास बचा हुआ था उसको इसने यहाँ पर चैरिटी में दे दिया था। अगर हम बात करें यहाँ पर इस डेट की, 16 मई ये डेट थी, यूटीसी टाइम यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें विटालिक ब्यूटेरियन के द्वारा नल एड्रेस मतलब डेड वॉलेट में यहाँ पर जो अमाउंट है उसे ट्रांसफर किया गया था। मतलब BURNING के पहले ही यहाँ पर प्राइस ने नया ऑल टाइम हाई क्रिएट कर दिया था और प्राइस यहाँ पर अच्छा खासा 0.00 मतलब 2 जीरो के साथ यहाँ पर आ चुका था INR में, जो अभी के समय में 3 जीरो के साथ देखने को मिल रहा है। और काफ़ी सारे लोगों को अगर ये लग रहा है कि सिर्फ BURNING के कारण ही प्राइस बढ़ने वाला था, तो आप यहाँ पर इससे ये क्लियरली समझ सकते हैं कि BURNING ही सिर्फ यहाँ पर प्राइस पर इंपैक्ट नहीं डालने वाली। एक सबसे बड़ा जो फैक्टर होने वाला है शिबा के प्राइस को बढ़ाने का, वो यहाँ पर इसकी डिमांड होने वाली है। मतलब यहाँ पर अगर हम बात करें विटालिक ब्यूटेरिन की, विटालिक ब्यूटेरिन ने यहाँ पर इसे कब डेड वॉलेट में ट्रांसफर किया, तो वो आपने देखा लगभग यहाँ पर 17 मई, 16 और 17 मई को यहाँ पर इसको ट्रांसफर किया गया था डेड वॉलेट में। और उसमें अगर आप देखें प्राइस इसका 0.001 के लेवल पर आ चुका था। मतलब जो यहाँ पर इसने क्रिएट किया था 2, उससे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाउन में आ गया। और सिर्फ इतना ही नहीं है, उसके बाद अगर आप देखें BURNING यहाँ पर इतने ज़्यादा अमाउंट में बिल्कुल भी नहीं हुई है जितनी यहाँ पर पहले देखने को मिली थी। 410 ट्रिलियन यहाँ पर क्वांटिटी जो थी वो विटालिक ब्यूटेरिन के द्वारा बर्न की गई। उसके बाद जो भी BURNING हो रही है वो यहाँ पर मिलियंस में हो रही है, बिलियंस में हो रही है। लेकिन उसके बावजूद अगर आप ऑल टाइम का चार्ट देखें तो यहाँ पर ये जो ऑल टाइम हाई था उसको भी इसने ब्रेक कर दिया था। और ये यहाँ पर कब हुआ था वो भी आप देख सकते हैं, अक्टूबर के मंथ में 12 अक्टूबर, जब यहाँ पर फिर से 0.002 के लेवल पर गया। उसके बाद यहाँ पर नया ऑल टाइम हाई 0.0059 का इसने क्रिएट किया था 28 अक्टूबर। यहाँ पर भी कोई बड़े अमाउंट में BURNING नहीं हुई थी, ना ही यहाँ पर Binance के द्वारा लिस्ट किया गया था, क्योंकि Binance ने तो यहाँ पर इसे मार्च अप्रैल के आसपास ही अवेलेबल कर दिया था। तो कहीं ना कहीं डिमांड जो है उस समय इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी थी। अगर आप उस टाइम जुड़े थे तो आपको ये पता होगा कि अगर इंडियन इन्वेस्टर्स की बात करें, इंडियन प्लेटफॉर्म्स की बात करें, इंडियन एक्सचेंजेस की बात करें, तो उस पर भी ट्रेडिंग वॉल्यूम के बेसिस पर शिबा काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ट्रेड हो रहा था, काफ़ी ज़्यादा लोगों के द्वारा बाय किया जा रहा था। तो अब ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या फिर से यहाँ पर विटालिक ब्यूटेरिन की तरह ही ट्रिलियंस ऑफ टोकन्स को बर्न करना पड़ेगा तभी प्राइस बढ़ेगा? तो बिल्कुल जवाब जो है वो यहाँ पर नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ सप्लाई रिड्यूस करने से ही प्राइस बढ़ने वाला नहीं है। जिस प्रकार पास्ट में भी हुआ था कि यहाँ पर बर्न से प्राइस पर इंपैक्ट नहीं देखने को मिला था। सबसे बड़ा जो फैक्टर यहाँ पर होने वाला है वो है इन्वेस्टर्स, जिनका इंटरेस्ट यहाँ पर इसमें बढ़ना चाहिए। मतलब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं डिमांड की, किसी भी कॉइन की जो डिमांड है अगर बढ़ती है मार्केट में तो उसके प्राइस में अच्छी खासी रैली देखने को मिलती है, उसके प्राइस पर अच्छा खासा इंपैक्ट देखने को मिलता है। अभी अगर हम देखें शिबा ने जिस प्रकार से यहाँ पर प्रॉफिट निकाल कर दिया, उसके बाद काफ़ी सारे लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक किया, इसे सेल भी किया। और जिस सिचुएशन में अभी मार्केट है, काफ़ी सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो क्रिप्टो मार्केट में अभी काफ़ी ज़्यादा साइलेंट देखने को मिल रहे हैं। तो अगर यहाँ पर बड़े बड़े वेल्स आते हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स आते हैं, जिस प्रकार से कहा जा रहा है कि जब यहाँ पर जो BTC spot ETF application है उन्हें अप्रूव किया जाएगा तो उससे काफ़ी पॉजिटिविटी यहाँ पर मार्केट में क्रिएट होगी। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का जो इंटरेस्ट है वो यहाँ पर ग्रो करता हुआ नजर आएगा, वो यहाँ पर इन्हें परचेज करेंगे तो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी फिर से यहाँ पर शिबा के प्राइस में भी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर डिमांड जितनी ज़्यादा होगी, BURNING तो अगर हम देखें मिलियंस और बिलियंस हो रही है, लेकिन सबसे बड़ा फैक्टर यहाँ पर डिमांड है और इनकी टीम लगातार यहाँ पर इस पर ही फोकस कर रही है कि आपको यहाँ पर डिमांड जो है उसको इंक्रीज़ करना है। मतलब कहीं ना कहीं इसकी जो पॉपुलैरिटी है काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इसको यहाँ पर वर्ल्ड वाइड स्प्लिट करते हुए अगर आप नजर आएंगे तो प्राइस पर इंपैक्ट देखने को मिलेगा। BURNING ही यहाँ पर सब कुछ नहीं है, इसकी यूटिलिटी पर, इसकी डिमांड पर जो वर्क है वो इनकी टीम के द्वारा किया जा रहा है। तो अगर आप यहाँ पर BURNING से ही जुड़े हुए हैं, मतलब BURNING को लेकर ही आपने इस कॉइन को परचेज किया हुआ है, ये सोच रहे हैं कि सिर्फ बर्न नहीं यहाँ पर प्राइस पर इंपैक्ट डालने वाला है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पास्ट में भी आपने देखा था Binance जैसे एक्सचेंज ने अवेलेबल किया, कॉइनबेस ने अवेलेबल किया, तो कहीं ना कहीं ट्रेडिंग वॉल्यूम पर इंपैक्ट देखने को मिला। और अभी यहाँ पर अगर हम देखें इन्वेस्टर्स का जो इंटरेस्ट है वो काफ़ी कम हुआ है, अगर वो बढ़ेगा तो प्राइस पर इंपैक्ट जो है वो कहीं ना कहीं इसमें देखने को जरूर मिलने वाला है। दोस्तों अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो ये सही समय क्यों होने वाला है, क्योंकि 1 ईयर के लोवेस्ट लेवल लगभग यहाँ पर 1 ईयर में भी 39% ये डाउन में चल रहा है। जो यहाँ पर 5 का लेवल है वो इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का यहाँ पर वर्क करता हुआ नजर आ रहा है। अभी भी अगर हम देखें 6 के लेवल पर बना हुआ है, 5.3 का यहाँ पर लोवेस्ट लेवल 1 ईयर में इसने हिट किया हुआ है। अगर डाउन में भी जाता है तो 55 यहाँ पर सपोर्ट का काम करेगा, उसके बाद 50 जो है वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा।
तो
इसी के थ्रू आप यहाँ पर इस कॉइन में इन प्राइसेस के आसपास एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से ये आपको अच्छा प्रॉफिट निकाल कर दे सकता है, क्योंकि फंडामेंटली ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और इनकी टीम BURNING पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रही है, इसकी यूटिलिटी पर फोकस कर रही है, shibarium पर फोकस कर रही है, जो इसकी ब्लॉकचेन है जिसमें ट्रांजेक्शन्स और वॉलेट एड्रेसेस लगातार कनेक्ट हो रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी अगर आप देखें तो यहाँ पर फंडामेंटली इसमें होते हुए नजर आ रही है। भले ही प्राइस पर इंपैक्ट अभी देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन जब मार्केट स्टेबल होगा, मार्केट में ग्रोथ देखने को मिलेगी, तो कहीं ना कहीं ये कॉइन आपके लिए एक अच्छा कॉइन साबित हो सकता है इन्वेस्टमेंट के बेसिस पर। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साइट टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.